बिहार विधान परिषद के जिन 24 सीटों के लिए चुनाव हुए, उसका चुनाव परिणाम अब कुछ ही घंटों में सबके सामने होगा। कौन जीतेगा, किसका पलड़ा भारी है, ये तमाम बातें हैं, इस पर चर्चा करेंगे। साथ ही इस पर भी चर्चा करेंगे कि आपसी भीतरघात की वजह से किन किन पार्टियों को कहां कहां नुकसान पहुंचा है। नमस्कार, Bihar Tak में आपका स्वागत है। तो 4 अप्रैल को विधान परिषद के 24 सीटों के लिए वोट डाले गए थे। एक सौ सत्तासी उम्मीदवार चुनाव मैदान में हैं और एक लाख बत्तीस हजार मतदाताओं ने पूरे बिहार में वोट डाला था। हालांकि देखा जाए तो एक लाख बत्तीस हजार मतदाताओं में से महिला मतदाताओं की संख्या ज़्यादा है। करीब उनहत्तर हजार से ज़्यादा महिला मतदाता हैं और बासठ हजार पुरुष मतदाता हैं। वो इसलिए है क्योंकि जो इस चुनाव के मतदाता हैं वो स्थानीय निकायों से चुने हुए प्रतिनिधि ही इसके मतदाता होते हैं और स्थानीय निकायों में जैसे पंचायतों में बिहार में महिलाओं के लिए आरक्षण है, इसकी वजह से महिलाओं की संख्या ज़्यादा दिख रही है। तो जैसा कि मैंने पहले बताया कि जो पंचायत से चुने हुए लोग, जो प्रतिनिधि हैं, मुखिया, वार्ड कमिश्नर, पंचायत समिति के सदस्य, जिला परिषद, यहाँ तक कि विधायक उस इलाके के, सांसद, विधान परिषद के सदस्य, वो भी इसमें वोट डाल सकते हैं। ये वोट जो होता है विधान परिषद का, ये तो पार्टियों के आधार पर हो रहा है, लेकिन जो वोट डालने वाले जो स्थानीय निकाय के सदस्य जो होते हैं, जो पंचायत के जनप्रतिनिधि होते हैं, उनका चुनाव पार्टी के आधार पर नहीं होता है, वो स्वतंत्र होते हैं। इसलिए आप देखेंगे कि इस चुनाव में धन का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। विधान परिषद के इस चुनाव को जीतने के लिए दूसरे सभी चुनाव से सबसे ज़्यादा पैसा खर्च करने पड़ते हैं। दरअसल इसमें वोट खरीदा जाता है। पंचायत के जो प्रतिनिधि हैं, जनप्रतिनिधि, उनको अपने पक्ष में करने के लिए उम्मीदवार उन्हें पैसे देते हैं और ये सबको मालूम है। जितने भी अथॉरिटी है, चुनाव आयोग है, सरकार है, सबको पता है इसके बारे में। और उम्मीदवार भी उसी को चुना जाता है जो पैसे से मजबूत हो, जिसके पास पैसा हो। तो पार्टी से ज्यादा इसमें उम्मीदवार की अपनी जो धन बल है वो बहुत ज़्यादा इसमें मायने रखता है। अगर पार्टी दमदार हो और उम्मीदवार के पास पैसे नहीं हो तो वो चुनाव नहीं जीत सकता। ये है विधान परिषद का, ये स्थानीय प्राधिकार का चुनाव। तो जैसा कि मैंने बताया कि चुनाव परिणाम आने वाले हैं, आठ बजे सुबह मतगणना शुरू होगी। 24 जिलों में मतगणना हो रही है, जिला मुख्यालयों में, लेकिन चुनाव परिणाम आने में टाइम लगेगा। ये विधानसभा का चुनाव परिणाम नहीं है कि रुझान शुरू हो जाएगा, सुबह आठ आठ बजे मतगणना शुरू हुई, आठ पांच से रुझान शुरू हो गया, ऐसा नहीं होगा। इसका तरीका कुछ अलग है, इसकी प्रक्रिया कुछ अलग है विधान परिषद के मतगणना की। विधानसभा में स्पष्ट तौर पर जिसको मत ज्यादा मिला वो जीत गया, चाहे वो एक मत ही क्यों ना हो। मतदाताओं को एक ही मत देने का अधिकार होता है विधानसभा में, लेकिन विधान परिषद में मतदाता प्रेफरेंस देता है, वरीयता क्रम के आधार पर वोट डालता है। उसे तीन वरीयता देनी पड़ती है। अगर सबसे ज्यादा जिसे पसंद करता है उसे एक वरीयता नंबर, उससे कम को दो, उससे कम को तीन। तो वोटों की जो गिनती होती है, सबसे पहले अभी भी ये बैलेट पेपर के जरिए ही इसकी वोटिंग होती है और सबसे पहले बैलेट पेपर को आपस में मिलाया जाता है, फिर वैध जो वोट है उसको अलग किया जाता है, अवैध को अलग किया जाता है और जितने भी वैध वोट पड़े हैं उसका 50 प्रतिशत से एक ज्यादा किसी को भी अगर उतना मत आ जाता है तो वो चुनाव जीत जाएगा। वरीयता क्रम एक का इक्यावन फीसदी अगर किसी के पास आ गया तो पहले ही चुनाव जीत जाएगा। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता है तो उसकी प्रक्रिया है, प्रक्रिया के तहत फिर द्वितीय क्रम के वोट को भी जोड़ा जाता है और प्रथम वरीयता क्रम में जिस उम्मीदवार को सबसे कम वोट आया है उसे उसे एलिमिनेट कर दिया जाता है, उसे हटा दिया जाता है और उसके द्वितीय वरीयता क्रम का जो वोट है वो सभी उम्मीदवारों में बांट दिया जाता है। ये क्रम तब तक चलता रहता है जब तक कि स्पष्ट तौर पर किसी उम्मीदवार को इक्यावन फीसदी वोट नहीं आ जाते हैं। अगर दोनों उम्मीदवारों को इक्यावन फीसदी वोट नहीं आते हैं तब चुनाव आयोग जिसको सबसे ज्यादा वोट होता है उसे विजेता घोषित कर देता है। तो ये प्रक्रिया होती है, तो इसमें टाइम लगता है, इसमें समय लगता है और मुझे लगता है कि दोपहर बाद इसके चुनाव परिणाम आने शुरू होंगे। गहमा-गहमी तो बहुत है, जीत के दावे बहुत हैं, पर जैसा कि मैंने पहले बताया कि जो आपसी पार्टियों के बीच, गठबंधनों के बीच जो पार्टियों में आपसी तकरार है और अपने को जिताने के लिए, यानी बागी जो उम्मीदवार हैं उनको जिताने के लिए पार्टी के जो उम्मीदवार पार्टी के लीक से हटकर उनकी मदद कर रहे थे, उसका भी नुकसान उठाना पड़ रहा है, चाहे वो एनडीए हो, चाहे वो आरजेडी हो, चाहे कांग्रेस पार्टी हो। अब जैसे कि एनडीए ने सीटों की बट, सीटों का बंटवारा काफ़ी स्पष्ट तौर पर किया। 12 सीटों पर बीजेपी चुनाव लड़ रही है, 11 पर जेडीयू और एक पे लोक जनशक्ति पार्टी पासवान गुट का उम्मीदवार है। लेकिन कई सीट ऐसे हैं जहां पर बागी उम्मीदवार खड़े हो गए हैं और जो पार्टियां हैं वो अपने उम्मीदवार को मदद ना करके बागी उम्मीदवारों को मदद कर रही हैं, तो इसका भी खामियाजा उठाना पड़ेगा। आरजेडी के साथ भी ऐसा ऐसा ही हो रहा है। तो इस चुनाव में ये कह लेना कि हम बिल्कुल जीत रहे हैं, ये बहुत कठिन है, क्योंकि मैंने जैसा कहा कि धन बल का इस्तेमाल काफी होता है इसमें, और जो मतदाता होते हैं वो कई उम्मीदवारों से लाभ पाते हैं। अब वो वोट उन्होंने किस वरीयता क्रम पर किसको कितना दिया है, ये तो बैलेट पेपर खुलने के बाद ही पता चलेगा। तो इंतजार कीजिए कल तक, तब तक के लिए नमस्कार।